CBI ने सुप्रीम कोर्ट में manish sisodia की जमानत याचिका का किया विरोध। CBI ने दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री manish sisodia की जमानत याचिका का विरोध किया है। CBI ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल जवाबी हल्फनामे में सिसोदिया की जमानत का विरोध करते हुए कहा है कि सिसोदिया के खिलाफ भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। CBI ने कहा है कि सिसोदिया ऐसे मामलों में जमानत के लिए निर्धारित ट्रिपल टेस्ट को भी पूरा नहीं करते हैं। CBI ने सिसोदिया को जमानत नहीं देने का अनुरोध करते हुए कहा है कि पहले ही वह सबूत नष्ट कर चुके हैं और पूछताछ के दौरान भी सहयोग नहीं रहा। साथ ही वह राजनीतिक रूप से प्रभावशाली व्यक्ति हैं। ऐसे में सिसोदिया को जमानत नहीं दी जानी चाहिए। CBI ने अपने हलफनामे में manish sisodia की पत्नी का जिक्र करते हुए कहा है कि उनकी बीमारी कोई नई बात नहीं है। पत्नी का इलाज पिछले 23 साल से चल रहा है। ऐसे में यह भी उनके जमानत का आधार नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट ने 14 जुलाई को सिसोदिया की जमानत याचिका पर CBI और ईडी को नोटिस जारी किया था। सिसोदिया की ओर से पेश वरिष्ठ वकील सिंघवी ने दलील दी थी कि सिसोदिया की पत्नी की वाकई हालात खराब है। उनका 50% शरीर विकलांग हो चुका है। सुनवाई के दौरान ईडी ने भी सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध किया था। manish sisodia ने CBI और ईडी दोनों मामलों में सुप्रीम कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की है। 3 जुलाई को Delhi High Court ने manish sisodia की नियमित जमानत याचिका खारिज कर दी थी। 28 अप्रैल को राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज कर दी थी। ईडी के मुताबिक सिसोदिया मंत्री समूह के मुखिया थे और कैबिनेट के बारे में उनको सारी जानकारी थी। वे आबकारी नीति के बदलाव में मुख्य भूमिका में थे। ईडी के मुताबिक आबकारी नीति में फायदा पहुंचाने के बदले रिश्वत ली गई। याचिका में सिसोदिया की ओर से कहा गया है कि उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का कोई मामला ही नहीं बनता है। ईडी का पूरा केस CBI के केस पर ही आधारित है। याचिका में कहा गया है कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट की धारा 3 के तहत किसी भी तरह का अपराध सिसोदिया ने नहीं किया। कोर्ट को यह देखना होगा कि क्या धारा 3 के तहत कोई उल्लंघन किया गया है। ईडी ने इस मामले में manish sisodia को 9 मार्च को पूछताछ के बाद तिहाड़ जेल से गिरफ्तार किया था। सिसोदिया को पहले CBI ने 26 फरवरी को गिरफ्तार किया था। इसी तरीके की खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।